जो किसान आंदोलन चल रहा है, तीन राउंड की बातचीत हो चुकी है और खुद Arjun Munda जी जो कृषि मंत्री है, कल चंडीगढ़ में बातचीत करने गए थे और किसानों से उनकी बातचीत कहाँ अटकी है, क्यों सॉल्यूशन अभी तक नहीं निकल पाया। एक राउंड की बात संडे को भी होनी है बातचीत। Arjun Munda जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है aaj tak में। कहाँ मामला फंसा है, क्योंकि तीन राउंड की बातचीत हो चुकी है लेकिन अभी तक कोई रास्ता निकला नहीं है, आंदोलन चल रहा है, आखिर कब तक आपको लगता है डेडलॉक टूटेगा ये?
देखिए, तीसरे राउंड की जो बातचीत थी कल, बहुत ही अच्छे वातावरण में सबके साथ मिल करके बातचीत हुई और कुल मिला करके ये बात बिल्कुल स्पष्ट करना चाहता हूँ कि हम किसानों के हितों को हमेशा ध्यान रखने वाले और प्रधानमंत्री जी हमेशा इस बात को दोहराते हैं कि किस तरीके से हम इस देश में अपने अन्नदाता के बारे में और उसके साथ साथ देश की जनता के बारे में कि हमारा ग्रोथ, हमारा विकास ऐसे हो जिससे सभी का जो हैप्पीनेस इंडेक्स है, जो खुशहाली का पैमाना है, वो बेहतर होना चाहिए। तो तीसरे राउंड की हमारी बातचीत हुई, बातचीत बहुत अच्छा रहा इस मामले में कि देखिए, किसी को भी कानून को हाथ में लेकर के और इस तरह की परिस्थितियों का निर्माण करके समाधान नहीं हो सकता है, बल्कि हम बातचीत से शांतिपूर्ण ढंग से, और जब हम सब एक ही परिवार के हैं, वो कोई अलग नहीं है, वो हमारे भाई है, तो जब हम मिल बैठ करके सारे पक्ष को चिंता करेंगे, ध्यान में रखेंगे, गंभीरता से विचार करेंगे, तो उसका समाधान निकलेगा।
लेकिन मामला कहाँ फंसा हुआ है, क्योंकि MSP को लीगलाइज करने की बात की जा रही है कि गारंटी कानून बनना चाहिए, तो क्या सरकार उस पर विचार
नहीं, MSP इलीगल नहीं है, MSP सरकार ने तय किया है और उससे और अधिक किसानों को लाभ कैसे मिले, इस ये चिंता सरकार की है।
नहीं, कानून बनाने की बात हो रही है, नहीं कानून बनाने की बात की जा रही है उनकी तरफ से,
देखिए, ऐसा है कि आ, कानून का स्वरूप क्या होगा, कानून के और अन्य अन्य पक्ष क्या होंगे, और उससे समस्या एक तरफ संभावना है तो दूसरे तरफ अवसर है, ऐसे चीजों का मूल्यांकन करने के बाद ही सरकार किसी कानून पर यह सुनिश्चित करती है कि हाँ, इससे अधिकांश लाभ है, तो उसको आगे बढ़ाती है।
तो कितनी चीजों पे सब
तो हम हम इस मामले में लगातार चर्चा कर रहे हैं। हमने उनसे भी कहा कि आप सोच करके बताइए कि यदि हम किसी चीज को करते हैं तो उसके पॉजिटिव और नेगेटिव चीजों को कैसे हम ए, सुनिश्चित करें कि एक पक्षीय ना हो, बल्कि पूरे देश के किसानों के हित में हो।
लेकिन कितनी चीजों पे, कितने पॉइंट्स पे सहमति बनी और कहाँ पेच फंसा है?
देखिए, अभी हमने सारे पक्ष को और सारे पॉइंट्स को सुना है, उसको गंभीरता से लिया है और अभी हम ये कहे हैं कि हम इन सारे पक्षों पर आपकी जितने भी बातें हैं उस पर ध्यान में रखते हुए वार्ता को जारी रखेंगे और समाधान का रास्ता ढूंढेंगे।
MSP पर जो बात मांग है, सबसे बड़ी मांग उनकी है, उस पर आपको लगता है कोई रास्ता निकलेगा?
नहीं, देखिए, समाधान तो बातचीत के रास्ते ही निकलते हैं। समाधान तो हमें आपसी समझ बढ़ा करके ही होता है और उसके उसके लिए वातावरण होना चाहिए और कल का वातावरण कुल मिलाकर के बहुत अच्छा सार्थक मैं मानता हूँ कि उन लोगों ने भी, क्योंकि ये आ, सबके ध्यान में है कि अव्यवस्थित करके व्यवस्था नहीं बनाई जा सकती।
लेकिन उनका कहना है कि ड्रोन से, ड्रोन का इस्तेमाल करना आँसू गैस छोड़ने के लिए या कटीले तारे बिछाना सड़कों पर, इस टाइप का व्यवहार भी उचित नहीं है। किसानों ने आपकी मीटिंग में भी ये बात रखी है और वैसे भी उनके बयान आ रहे हैं इस बात को लेकर।
नहीं, देखिए, अब देश एक है पर प्रदेश अनेक है। सभी प्रदेशों को अपने प्रदेश की जिम्मेदारी होती है कि उस लॉ एंड ऑर्डर को इस तरीके से बनाए रखे जिससे कि किसी तरह का संकट पैदा ना हो। मैं ये मानता हूँ कि राज्यों के अंदर उसकी बड़ी जिम्मेदारी होती है और इस जिम्मेदारी के साथ वो स्वाभाविक रूप से हो सकता है कि कुछ इस तरह की बातें हुई होगी, लेकिन हमें इस बात को ध्यान में रखना है कि इस तरह की स्थिति बनाने का माहौल ही क्यों आने दे। हम बातचीत करते रहे, समस्या का समाधान के लिए रास्ता ढूंढते रहे, आखिर कोई कहीं नहीं जा रहा, हम सब देश के वासी है।
लेकिन एक किसान नेता का बयान काफी चर्चा में है। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की राम प्रतिष्ठा के बाद, प्राण प्रतिष्ठा के बाद मोदी की पॉपुलैरिटी बढ़ गई है, उसको रोका जाना चाहिए। ये बयान आपने भी सुना होगा। तो क्या वजह लगती है कि किसान नेताओं के ऐसे बयान भी सामने आ रहे हैं?
मैं तो ये कहूँगा कि किसान किसान के हित में संगठनों की बातें हम उसको ज़्यादा सुनना चाहते हैं, उसका समाधान करना चाहते हैं। कोई राजनीतिक दृष्टि से चीज़ों को ना देखे ना करे, ये सबके लिए बेहतर होगा, क्योंकि इस देश के किसान हमेशा से मेहनत किया है, हमेशा से देश का उदर भरा है और हमेशा से देश में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हुए, और आज यदि हम कहें तो देश का किसान उत्पादन में लगातार बढ़ोतरी कर रहा है। तीन सौ बत्तीस तैंतीस मिलियन टन की उपज आज खाद्यान्न हमारे किसान पैदा कर रहे हैं। पहले के तुलना में अभी किसानों का उत्पादन अधिक बढ़ रहा है। तो कहीं ना कहीं इस बात को ध्यान में रखना जरूरी है कि हमें ऐसे जो अन्नदाता है उसको हम किसी राजनीतिक दृष्टि से ना देखें।
मुंडा जी, चुनाव में बहुत कम समय बचा है, चुनाव का मौका ही है और चुनाव के मौके पर ये आंदोलन, इसको लेकर भी कई सवाल उठाए जा रहे हैं। बीजेपी ने भी सवाल उठाया, बहुत सारी चीजें सामने आ रही हैं। आपको क्या लगता है टाइमिंग की जो बात हो रही है, किस ढंग से देखते हैं उसको?
देखिए, यह समझना पड़ेगा सबके लिए कि इस देश में आ, और ख़ास करके मैं ये कहूँगा कि दुनिया का बड़ा लोकतंत्र है। लोकतंत्र के इस उत्सव में या लोकतंत्र के इस अवसर में आम जनता निर्भीकता के साथ, स्वच्छता के साथ, स्वतंत्रता मतदान का ये सुनिश्चित करते हुए वो मतदान करे और सरकारें बनाए। ये लोकतंत्र की सबसे बड़ी ताकत है। इस ताकत को हम बाद के दिनों में सरकार बनाने के बाद चीज़ों को ध्यान में रखते हैं। पिछले दस वर्षों में यदि आप देखें तो MSP के मूल्य में लगातार वृद्धि हुई, 800 से 900 पर यदि आप देखें तो जिसे कहा जाए पर क्विंटल रेट बढ़ा है। MSP में खरीद पहले के तुलना में और अधिक फसलों की हो रही है। साथ ही साथ कैसे देश सस्टेनेबल बने इसके लिए किसानों को प्रोत्साहित किया जा रहा है, सम्मान निधि दिया जा रहा है। एक 80 परसेंट से के लगभग मार्जिनल फार्मर्स है और मार्जिनल फार्मर्स का मतलब यह है कि उनके दो एकड़ से तीन एकड़ से कम की लैंड है, भूमि है, उसको भी एक अच्छा लाभ मिले यह सुनिश्चित करने के लिए किसान सम्मान निधि उस किसान को टारगेट करके बनाया गया। तो इससे वो प्रोत्साहित हुआ, इसलिए उत्पादन बढ़ रहा है।
फिर भी नाराज हैं, आंदोलन कर रहे हैं।
नहीं, देखिए, किसान संगठनों की बात को मैं निश्चित रूप से संज्ञान में लेकर के मैं कहूंगा कि उस पर भी विचार और अधिक हम कैसे कर सकते हैं, क्या हो सकता है और कैसे हो सकता है, इन सारे विषयों पर गंभीरता से चर्चा हो, चर्चा करे और समाधान ढूंढे।
लेकिन वो पूरी तैयारी करके आए हैं। छह महीने का कहा जा रहा है कि राशन है उनके पास। पिछली बार भी लंबा आंदोलन करने की तैयारी के साथ आए थे और इस बार भी ऐसा कहा जा रहा है।
देखिए, ऐसा है कि कई बार इस तरह के आयोजन में कुछ ऐसे तत्व भी आ करके उन सारे चीजों में, क्योंकि लीडर चाहते हैं कि शांतिपूर्ण ढंग से अपनी बातों को रखने के लिए।